नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज की इस वीडियो पर मैं बात करने वाला हूँ DD free dish के एम्पेक्टिव सेटअप बॉक्स पर आने वाले एक falt के बारे में। तो जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं, मैंने टीवी स्क्रीन को चालू किया हुआ है और साथ साथ आप देख सकते हैं यह DTH का एम्पेक्टिव सेटअप बॉक्स है जिस पर यह प्रॉब्लम आया हुआ है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस पर 70 परसेंट सिग्नल होने के बावजूद भी जो पिक्चर है तो इस प्रकार से फंस फंस के चल रहा है। तो दोस्तों इस पोजीशन में इस पर जो falt है तो किस कारण से होता है, आज मैं इस वीडियो पर आपको बताने वाला हूं। आपको step by step दोस्तों बताऊंगा कि इस पोजीशन में आपको किस प्रकार से वोल्टेज कहां चेक करना है और इस प्रॉब्लम को आप किस प्रकार से ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम मदरबोर्ड पर वोल्टेज चेक करेंगे और दोस्तों आपको जो वोल्टेज है सबसे पहले आपको कहाँ चेक करना है, तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। इस प्रकार का अगर falt कभी भी आता है कि सिग्नल आपको फुल देखने को मिलता है फिर भी आपका जो पिक्चर है तो कट कट कर चलता है, तो आपको क्या चेक करना है। तो यह जो ग्राउंड वाला प्राड है हम कहीं भी लगा लेते हैं इस प्रकार से। इसके बाद सबसे पहले आपको जो पावर सप्लाई से 3.3 वोल्ट आता है उसे आपको चेक करना है। तो आप देख सकते हैं 3.3 वोल्ट प्रॉपर तरीके से सही आ रहा है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ एक रेगुलेटर आईसी लगा हुआ है जिस पर 3.3 वोल्ट इन होता है। आप देख सकते हैं इस पर 3.3 वोल्ट इन हो रहा है और इसका जो बीच वाला पॉइंट है, बीच वाला पिन है, इस पर दोस्तों आपको करीब 1.7, 1.8 वोल्ट मिलना चाहिए। आप देख सकते हैं इस पिन पर हमें 1.1 वोल्ट मिल रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार का अगर कभी भी falt आता है तो सबसे पहले आपको 3.3 वोल्ट चेक करना है। अगर यहाँ 3.3 वोल्ट आपका प्रॉपर नहीं आएगा, 3 वोल्ट से यहाँ कम आपको मिलेगा, जैसे कि 2.8 वोल्ट, 2.9 वोल्ट, तो दोस्तों आपको यह प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। इस पोजीशन में आपको क्या करना है, तो दोस्तों इस पोजीशन में आपका जो खराबी है तो पावर सप्लाई से होता है, आपको पावर सप्लाई चेक करना होगा। और पावर सप्लाई पर 5 वोल्ट के लिए दोस्तों जो डायोड लगा होता है, इससे कैपेसिटर लगा होता है, इसको आपको बदल कर देखना है। और किसी किसी पावर सप्लाई पर क्या होता है कि जो 3.3 वोल्ट है तो दो डायोड सीरीज में लगकर हमारा मदरबोर्ड के लिए जाता है, तो दोस्तों उसे भी आपको बदल कर देखना है। या कि फिर आपको क्या करना है, तो दोस्तों आपको वोल्टेज जो है तो यहाँ चेक करना है। अगर आपको 3.3 वोल्ट यहाँ मिलता है और यहाँ वही वोल्ट आपको कम मिलता है तो आपको एक वायर लेकर यहाँ से डायरेक्ट आपको सीधे यहाँ जम्पर कर देना है, जिससे कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इस पर समस्या क्या है, तो इस पर समस्या यह है कि हमारा 3.3 वोल्ट प्रॉपर तरीके से यहाँ आ रहा है, आप देख सकते हैं। और ख़राबी जो है तो इस रेगुलेटर आईसी में है, क्योंकि इस पर 3.3 वोल्ट इन हो रहा है। और दोस्तों इस पर जो आउटपुट है तो हमें करीब 1.1, 1.2 वोल्ट के लगभग मिल रहा है। तो दोस्तों ये जो फॉल्ट है इस रेगुलेटर आईसी के कारण है। अब हम इसे चेंज करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि इस प्रकार का फॉल्ट आपको देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों हम इसे बंद कर लेते हैं और अब हम इस आईसी को, रेगुलेटर आईसी को निकालेंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों हमें इस आईसी को निकाल लेना है। और मेरे पास एक दूसरा आईसी है जो कि मेरे पास एक मदरबोर्ड पड़ा हुआ था, जिसका मैंने दोस्तों निकाला हुआ है। आप देख सकते हैं इस पर दूसरा फॉल्ट था, लेकिन यह जो रेगुलेटर आईसी है तो दोस्तों सही था, इसलिए मैंने दूसरे मदरबोर्ड से इसे निकाल लिया है और आपको मैं इसे इस पर लगाकर दिखाऊंगा। तो मैं दोस्तों इसे इस पर सोल्डिंग कर लेता हूँ, इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारा फॉल्ट जो है ठीक हुआ कि नहीं। और अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने इस आईसी को निकाल कर इसकी जगह पर मैंने दूसरा आईसी इस पर लगा दिया है। और अब दोस्तों हम इसका वोल्टेज भी चेक कर लेते हैं। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि 3.3 वोल्ट हमारा यहाँ इन हो रहा है। आप देख सकते हैं 3.3 वोल्ट हमारा इस रेगुलेटर आईसी पर इन हो रहा है और इस पर हमें 1.7 वोल्ट के लगभग आउटपुट मिल रहा है। आप देख सकते हैं 1.7, 1.8 दोस्तों यह हो रहा है। अब दोस्तों हमारा यह जो आईसी चेंज करने से जो प्रॉब्लम था तो सॉल्व हो जाएगा। अब मैं आपको टीवी पर भी आपको चेक करके दिखाता हूँ।
तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो प्रॉब्लम था तो दोस्तों वह सही हो चुका है। मैं आपको सिग्नल क्वालिटी भी दिखा देता हूं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं सेवेंटी परसेंट सिग्नल हमें देखने को मिल रहा है। और दोस्तों जो पिक्चर पर प्रॉब्लम था, फंस फंस के चल रहा था, तो दोस्तों वह जो समस्या है हमारा ठीक हो चुका है। इस प्रकार से अगर सेटअप बॉक्स पर किसी प्रकार का फॉल्ट आपको इस प्रकार से देखने को मिलता है तो दोस्तों इस प्रकार से आपको वोल्टेज चेक करके फॉल्ट को ठीक करना है।